आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, स्वागत है आपका Doubtnut पर। हमारा प्रश्न है, एक खोखले बेलनाकार ड्रम का आंतरिक व्यास 30 सेंटीमीटर और ऊंचाई 1 मीटर है। प्रत्येक 10 सेंटीमीटर व्यास और 10 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलनाकार बक्सों की जो कि ड्रम में रखे जा सकते हैं, अधिकतम संख्या क्या है? चार विकल्प दिए गए हैं और इस प्रश्न को करते हैं हल। तो यहाँ पर प्रश्न में सीधे सीधे हमें दोनों का आयतन बराबर करना है। सबसे पहले बड़े वाले ड्रम का आयतन निकालते हैं। बड़े वाले ड्रम का आयतन पाई गुणे यहाँ पर त्रिज्या का वर्ग करेंगे। त्रिज्या हमें नहीं दी गई है, व्यास दिया गया है, तो व्यास का आधा होता है त्रिज्या। पाई गुणे त्रिज्या का वर्ग गुणे ऊंचाई, ऊंचाई एक मीटर है, मीटर को सेंटीमीटर में बदलेंगे, सौ गुना हुआ बराबर। अब यहाँ से मान लेते हैं जो कुल छोटे वाले ड्रम है वो संख्या है उनकी एन, तो एन गुणे एक ड्रम का आयतन, छोटे वाले ड्रम का आयतन पाई गुणे यहाँ पर भी त्रिज्या का वर्ग करेंगे, यहाँ पर त्रिज्या व्यास का आधा करेंगे दस बटे दो और इसका वर्ग गुणे ऊंचाई दस सेंटीमीटर। अब इसको हल करते हैं। पहले पाई से पाई कटा, यहाँ पर दस से एक शून्य से एक ये शून्य कटा, तो तीस बटे दो पंद्रह आएगा, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस गुणे दस बराबर हो जाएगा एन गुणे दस बटे दो पाँच, पाँच का वर्ग पच्चीस। अब इसको हल करते हैं, पच्चीस से कटेगा ये एक बार में और ये पच्चीस से कटेगा नौ बार में, तो एन का मान आ जाएगा नौ गुणे दस यानी कि नब्बे। तो छोटे वाले ड्रमों की संख्या हो जाएगी नब्बे के बराबर, नब्बे हो जाएगा हमारा सही उत्तर। अब चयन करते हैं सही विकल्प का, तो यहाँ पर चौथा विकल्प दिया गया है नब्बे। तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नए प्रश्न के साथ।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।